हेलो एवरिवन वेलकम बेग तो आज ती आपने यूनिट वन स्टार्ट करवा जीरिया ची यूनिट वन चे तामारू बेजिक कंसेप्ट ओफ डेटा स्ट्रक्चर्च तो आ यूनिट ना टोटल माक्स चे साथ लेके फाइनल एक्जाम मा तमने आ चेप्टर माथी साथ एक मा चे चे चाके ठो आज यूनिट मा टोटल आज साथ टाइप ना टोपिक्स चे डेटा स्ट्रक्चिस स्ट्रक्चर्चे खाया छें टेटा स्ट्साल ऑप्र आफ्पर आज ना लेक्शेर मा आपटे ऐक आपकर कर सेथा हाओ वे फर्स ट्वोपेक के देटा स्ट्वक्चर शूँछे अनने डिफरेंट्ट टैप में डिटा श्रक्चर काया होई शके जे मां थी आक्वेस्चेन एक बेवाखर पूछाए गेलो छे के लिस्ट आउट डिफरेंट टैप अफ डिटा स्टक्चर अथवा तो एक के बेमाक मां पूछे जाके के वोट इस डिटा स्टक्चर एन एक्स्पेंड विट एक्जाम्पल लास्ट लेक्चर मां आपने स्टक्चर सिख्टा पेल आपने खबर होई जो के आफू जे कोंपिटर छे ऐक कोंपिटर पास आपने आपनें काम करा हुआ अंतर पेला जहू पड़े के कोंपिटर जे छे ई-डेटा स्टोर करा ही दह क्रें ये करेश झजयू ये moteघ डड़ी plenty परेजेंट करिते करती के श पह्सतो उपी दे तो कोंपीटर डारेक्ट आपणे इवस्तो नहीं आपी सकती यहने input आपवा माते नको एख method होये छे इजरते च्रोंपीटर आपणे डारेक आउट mayo पूट नाथी आपी अपी सकती तो आउट सू छे अनने information सू छे बेक मार्क मां पूछाय चाक्या छे के वोट इस data and what is information explain with example तो लास्ट लेक्चे मा पणवाद करली के data हिसु छे तो के row collection चे येटले के येटले है साधी बहात सामाँ बोले तो काचो माल थे जेना उपके प्रोसेस कर ली ना थी एनी अंदर फैक्स होई शके फिगर्स एटले के इमिजी शोई शके तेन नंबर अथ्वा सिम्बोल कई पण होई शके तो आप बद्दानों जे कलेक्शन छे एने के वासे डेटा अगर जो डेटा छे इप्रोपर एरेंजमेंट मा ना थी तो इडेटा कोई ज काम ना थी और एक्जम्पल कोकलून नाम छे अवे आ नाम ना फिल्ड मा आउँ कई पन लखेलू छे जे यूमन रीडेबल ना थी अत्तो तो मसिन रीडेबल ना थी तो आँ डेटा कोई जी काम ना थी क्लियर शिगनिफिकेंट हो जोई प्लस ट्रोपरली अरेंज हो जोई और एक्जम्पल तमारी पासे बुबधी बुक्स चे अवे आ बुक्स ने तमारा कन्विनेंस प्रहमाने तमारे वोड्रो बातवा तो टेबल ने अंदर तम्हें मुकता होई और एक्जम्पला तेर मारू ड्रोइंग थोड़ू खराव चे बट लेट मी ड्रो सम्थिंग के सपोज क्या तामारू टेबल छे आया तम्हें एक बुक मुक्स चो ए बुक बाजुमां बी मुक्स चो तेन आया नानी बुक चे सी ओके पोई वेक्ति आर इते एरेंज करें चे तो कोई एक बुक मुक्स चे इन उपर बी जा बुक नो श्टेक कर से एन आउपर त्री जा बुक नो श्टेक कर से तो नानी वस्त तो एते शुती बलो बर चे बट सपोज के ताम्हां पास आखी लैब्रेरी छे अथा तम्हें हो चलेवरी छे आपड़ी आपड़ी मेमरी नियंदर सपोज के आप मेमरी रिवलोक छे आमा डटा कई पंडिते की ईक मुकी सको चोगएक लाके तामने आघ बुक में डेटा मुकी हो तो इलोग मा मुक में आए मुकanter रांखो ए तो आया હોપીર તો આજે રોડેટા છે આ રોડેટા ઉંપર કઈક પ્રોસેસક કરીસ અને મર્સે एने के वा से information चे लास्ट लेक्षर मा अपन वाद करेली के for example मारी पासे students नो अमुक डेटा चे आ student ना डेटा नी अंदर एन्नु नाम, enrollment number, SPI, CPI, contact numbers, पची एन्नु एड्रेस बदुच छे आ डेटा उपर मुक एक प्रोसेस करूँ छू अने पची जेवाने आउट पूट मले छे एन्ने के वा से information for example मारे एव जोई छे के जे आ numbers of students ना डेटा छे एमां थी एवा केटला student छे के जे एमदाबाद एरिया मां थी आवे छे तो दरेक student तो एर अमदाबाद एरिया मां थी नहीं आवतो होए तो एवा list छे मर्शे के जे लोको एमदाबाद एरिया मां थी आवे छे तो एनने इई डेटा उपर प्रोसेस करवी पर से मारे औने प्रोसेस पच्छी जे माने डेटा माले छे इए मारो डेटा के वासे information तो होप के होई तमने डेटा सुँँछे औने information सुँँँछे इए clear थेग्यो हो छे आमा कोईज डाउट नहीं होई तेन आ एक एक एग्जाम्पल छे के आर इतनू रिप्रेजेंटरेशन हर्षे आने के वासे डेटा स्ट्रक्चर तो के मारी पास एक फिल्ड छे जेनि अंदर employee नंबर छे employee नू नाम छे जेनिनू एड्रेस छे एनू CT छे एनू पिन कोड छे तो आने हूँ उबा फोर्मेट मा पन लखी शाकू एजी ते आडा फोर्मेट मा पन लखी शाकू तो आ जे रिप्रेजेंट करवानी एथवा स्टोर करवानी मेथड जिये छे ए थिवा आपडू डेटा स्ट्रक्चर चे चीमपल वर्ड छे के डेटा स्ट्रक्चर सुँ छे देन अमूक अमुक लिटाल कही सेकाने तो एमा यह है तामारी एक तो पेला से sell देन record देनbons फेल्ड स्की मेलरणी की एंड़ुक्ष की तो किस्सेल कोनें स्कैशोख लाइं तो तमने बधाने Excel , Microsoft Excel तो तम में सम्प्रेल हो जसे तो कि आम Microsoft Excel हाशे तो एन इंदर स्टु होए कि रो और ने कोलम नूं कॉंबिनेशन होई तो आज एक पर्टिक्विलर एक जे भाग छे जेक रो और ने कोलम ना कॉंबिनेशन थी बने छे तो आथी आपड़ा माटे एक सेल अगर आप एक सेल नी जगे मेम्री होशे तो आने म आपड़ा माटे कंसेप्स शीखो जरूरी होई छे डेफिनेशन गोखवा थी आवडी जाई अलग वाद छे बने तिया सुदी कंसेप्स सम्झो गोखवानीके वस्तु जरूर ना थी तो आजे आखो कलेक्शन इनफोर्मेशन छे अथो कलेक्शन अफ डेटा छे एमा शें इन्फोर्मेशन हाना थे एने क्यवासे रो युआ वकार्ट छे एएने क्यवासे फिल आपरा प्रिवेश एक्ग्जआंपल माँ जयुअ ब्रभ्यमाने के आजे एउन्पलोई नंबर चे और नेम छे फोर्स्ट नेम छे लास्ट नेम छे एड्रेस चे इडेस आने प यांने आ पटिक्विलर एक उपः भाग छे कि एमपलोई नम зачем टोगैए आब डिटा मा जो अब उसे तुमने एक next employee नमबर न ध्टा मुलिलए बट आडेई जो शोतमे सठा़ तुमने बज्दा फिल्द न डेटा मलशें पण पर्टिकुलर एक देखती माटे मल से तो clear आधियू तमारो ро आधि तमारी कोलम येने के वासे रोणेक वासे record अनने कोलम्ने के वाशे तमारो field बट आ पर्टिकुलर रोणे कोलम्न आएक बीजा ने क्रोश करे छे आने के वासे एनो cell clear जेन छेक key तो एक एवो एलिमेंट के जेना आधारा जेने compare कराईयी शकू तामे एनने के वाचे तमारी की आ एक्जट डेफिनेशन नाथी बट concept शिखवा माठे के for example मारे कोई employee ने search करो ओछे तो employee ने search सेना आधारा करे शकू तो जेना through तमे में search करों शो एनने के वासे की जग्या शेर्च करों शोंके वाचे शर्च की ओर एक्जμपल मारे हुँ चेक करोंचे के 105 नंबर नो डेटा अर्थ या 105 नंबर न अप्णि पासे छेके यह नहीं तो आ थे ηमारी की मारे 105चेक कराँजी चेक करावाँजे टो एंप pensar a basic terminology लायिख प्रमी तोच कहोने के वहाई रेकोड़ को nicstory कोने के वहाई की किवाई प्रेफिनेंशंस था र्त दरेक्राँज inasmus पोज करें ने पन्छोई शेको छो प्लोस चारे बिया लेक्चर कम्प्रीट थसे तो तमने पीपीटी शेर करें देवा माँ आउशे तो एन्नु टेंचन लेवा ने जरूर ना थी अलग अलग बूक नी अंदर डेटा स्ट्रक्चर नी अलग अलग डेफिनेशन आपेली छे तो अगर तमने पूछाए के वोट इस डेटा स्ट्रक्चर तो तमारे कम्पल्सरी आज डेफिनेशन लखवी पड़े याज राखो के डिफाइन लखेलो वड होई शेव लखेलो है के डिफाइन डेटा स्ट्रक्चर एनो मतलब के तमने ये लखो पूछी रहा छे डेटा स्ट्रक्चर नी डेफिनेशन आपो डेफिनेशन मा कोता ना वर्ड बने तिया शुदी नहीं यूज करवा जहे लखेलो छे एज इटीज लखो तो के या एक स्टांडर्ड डेफिने डेटा स्ट्रक्चर एज अ स्पेशलाइज़ फोर्मैट अ एक स्पेशल टाइप रहाएप स्टोर्मैट छे जन्य अंदर ओर्ड एनों मतलब के डेटा स्ट्रक्चर शू छे तो के क्डस्ट्रा फॉर्मैट फोर्मैट फोर्माट ठा characterized चे य।管 हो पार्मेट ईय्क वहाँ तम्में रता एड करे शाको इस फ्जास एलसा मतलब जे भी स्पेसिफिक воспiase थे इस format व्हेस तम्में रिट्राइब करे शाको अगर डेटा उपर के प्रोसेस करवी छे तो तम्हें एक स्पेसीफिक फोर्मेट थी तम्हेंए डेटा प्रोसेस करऊच हो ऍअठक्छे डरेक्डटा स्ट्रक्ट्चर ना अलग अलग known format ओछे लेटर वह ञेम जेम इँग एंग मेदर ब् correlation शें, यह अंना शेवाए 20 बेत्र भुक हें आभीपान देफिनेशे ना पिली छें कि लोजिकल और मेथामेटिकल मोडेलèces ओर्व ओर्गनाज़िङ छे एक बीजा जोडे लोजीकली करीरते connected छे इड रिप्रेजेंट करवानु मेहथड अथो एड रिप्रेजेंट करवाने जो structure छे एणे के वाशे डेटा स्ट्रक्चर आ त्रण मां थी कोई पन एक definition तम्हें याद राकी जको छो एक्जाम मां जारे भी पुछाए के what is data structure explain with example तो त्रण मां थी एक definition लखो तो पन चाले बे लखो अथो त्रण लखो जहू तमने यादरी प्रमाने तमें लखी जखो छो तो के data structure शीखवा मांटे आटल आटला points त्यान रखवा पड़े अथो आटलो आटलो तमारे एक चुले डेटा स्ट्रक्चिर ना जे points तो यह मां बड़ा मां आवे के पेला तो amount of memory required to store तो यह पोन डेटा ने store करवा माटे केटली memory required छे अफकोर्स केटली memory rock छे इंपोर्टन छे देन केटलो time जो शे एना उपर आटलो प्रोसेस करवा माटे एटले के store करवा माटे plus retire करवा माटे तेन रिप्रेजेंटेशन करेटे थाचे एनो अने एना उपर काया काया जातना operation पोर्फर्म थाई सके अ तेरे कदाज थोड़ू tough लागे अथो एम समझाएने तो चिंता कवरें जरूर ना थी आएक बेजिक टरमर होजी शे कि डेटा स्टक्चर नी अंदर आटला आटला पॉइंट्स मेनली आपडे त्रूआउट दस अब्जेक्ट कवर कर सूँ clear then सवती वधार पुछा तो अथवा तो most important topic अथवा तो question जे आज ना लेक्चे ना होँचे इचे explain different type of data structures चे चार्थी लेने साथ माग सुधी पुछाई चके छे तो के आएक ब्लोक डाइग्राम जेओ के चेके तमने तो आएक डाइग्राम याद राको के data structure चे एने mainly बे पार्ट मा डिवाइड थाए एक चे primitive अने बिजू चे non primitive देन primitive टाइप नी अंदर आ बजा सब पाइट सब पार्ट चे integer, character, pointer अने float आपने या direct ने detail मा भणवाना चे जैन non primitive मा छे एरे list अने file अने आ list ने आगर बे पार्ट मा डिवाइड करवावा मा आवे चे linear list अने non-linear list again linear list मा अलग-अलग example चे stack and q and non-linear list मा चे graph अने 3 अपने या direct topic ने dip मा पन भणवानों चे आना आजने lecture मा पन जोवाना चे पेला अगर data structure पूछाए चे के list what is the different type of data structure तो तो अमारे आ figure अथवा तो आजे graph चे इड्रो करी देवानों चे पेला चे तमाव data structure जे मा बे पार्ट चे primitive अने non-primitive primitive ने चार पार्ट चे अने non-primitive मा मेनली त्राण चे array, list and file तो लिस्ट ना बे ट्राइप पलाए चे linear list अने non-linear list लिनियर लिस्ट ना example मा चे stack and q and non-linear list मा चे graph and tree तो आपने एक one by one जोई तो के पेला तो छे के primitive data structure को ने के होई तो के primitive data structure सूचे तो के तमारू basic structure छे के जे डायरेक्ली मसीन दारा instruction अथा तो मसीन इंस्ट्रक्शन ऊपर डायरेक्ट काम करे छे तम्हें C language भने आला आशो ते इन यंदर तमने basic data types करीन एक concept तो के जे मां तम्हें बने नाया integer integer float then character then sorry pointer अगर तम्हें बने लावे तो तो आज डेटा टाइप्स छे जे रिटे डेटा स्टोर करे छे इन जे स्ट्रक्शर छे एना उपर्थित बने लूँ छे इछे तमारू primitive data structure तो इना एक्जाम्पल मां पान तम्हें जोई से को छो integer float character अने pointer आ तमारा छे primitive data structure clear primitive data structure simple and clear छे कि integer float character अने pointer जे directly simple वस्तु छे डायरेक्ट मचीन उपर काम करी सके छे आवाने के वास primitive data structure तो इन नोन प्रिमिटिव data structure शोँ छे कि जे directly मचीन उपर काम करता न थी एवा data structure नेके वासे नोन प्रिमिटिव data structure अथो बीजी बासामा कही तो कि या primitive data structure नो उजूज करी ने एना combination वानाईने जे data structure वाने शे एने के वासे non primitive data structure लेके आ बेजिक छे आएडवांस छे अथ तो आप बेजिक नो थोड़ो गणा यूज करी ने बनावा मायलू छे इचे नोन प्रिमिटिव data structure तो नोन प्रिमिटिव data structure चे अमा जे लिस्ट छे एना बे पाट चे linear एन नोन लिनियर अन्ने आगड़े जोई विप्रामाने के नोन प्रिमिटिव ना एग्जाम्पल मास लखेशा को तो में तो के एरे ग्राफ फाइल आप बदा चे नोन प्रिमिटिव data structure अगे नहीं रिपीट पे मेंन क्वेस्टिन शूओ तो आपनो तो के आपनो मेंन क्वेस्टिन छे के different type of data structure जे मां प्रिमिटिव जोई आपड़े के integer character pointer ने फ्लोट ते नोन प्रिमिटिव चे एरे list and file फैल लिस्ट ना बे टाइप चे linear ने non linear जे आपड़े आवे next slide मां जोई ची तो के linear data structure अटले क्यों data structure तो के आपनो सपोस के आँ memory ब्लोक छे आँ memory ब्लोक मां तमेज जेपी data इंसर्ट करो चो for example मारी पासे चे A B और C अ त्रोंड करेक्टर मारे काइक में में म स्टोर करावा से एक केरेक्टर अत्यार एक में में मरी शेल प्रोके छे यूँ एजिम करो तो हूँ आने A B और C आप फीजीकली अथ्वा लोजीकली एक जी लाइन मां एरेंज करू चू तो एने के वासे linear data structure अने जे फीजीकली एक लाइन मां नाती फीजीकली अथ्वा ल नोन लिनेर data structure बट आ एक लाइन मां रिप्रेजन करू आछे फीजीकली बट सपोज के उँ आवीरते एरेंज करू चू के वान छे आना पच्छी नेक्स्ट डेटा मारी आयां से लेवानों चे नेक्स्ट डेटा मारे आर रिते लेवानों चे तो आने के वासे लिंक वदर आ डिटेईल मा अबन सु बट आर इतनों रिप्रेजेंटेटेसन चे ृज उ यहा मेम्री बलोग है टमारो बट एक लाइन ऑसे विजोशे लाइन ऊचे भीजोशे लाइन यहाँ चे व searched लोजीकली तो सब्सक्ण साब्सक्रामा लखी दो छो कि आए यृटा पच्छ तो linear data structure ना example माँ शूँ कह सो को तो मैं तो के array आने link list clear definition तामारी screen उपर देखाये छे वीडियो पोस्ट करीने तम्हें note-down करी छे को छो then types of non-linear अथ्वा तो non primitive माँ छे बीजु जे नोन-linear data structure छो छे तो के data छे कोई एक sequence माँ arrange थे लान ना थी यहनो मतलब के आया तम्हें जोईशे को छो क्या टू छे आ टू पच्छीनों next data कायो तो के next 2 पच्छीनों data 5 पॉंट छे 7 पॉंट छे मतलब के आ एकज लाइन माना थी एटले के हूँ के वह मागो छो के linear data structure मा शूँ हो छे क्या तमार first data second data and third data आना पच्छीनों next एटले आ एना पच्छीनों next एटले आ एना पच्छीनों upcoming data एटले आ अगर लिंक लिस्ट आशे तो एमां के वह से के आडा आवला data भले होई बट एक प्रोपर चेन फॉल तत्य शे क्या आना पच्छीन next आ छे आना पच्छीनों next आ छे तो आ एक ट्रीनों एग्जम्पल चे आपणा पासे आकुट 3 उपर एक केप्टर जे तरी और ग्राफ उपर तो अत्यरक कर्णी खास माथा कूट करवान जरू ना थी याद रखो कि एना example माँ चे graph पोने ट्री आ ग्राफ मासुच है तो कि तमें a पची b उपर पॉरपण जह सेखो a पची c पर पॉरपण जह सेको एवन c थी direct b पर पॉरपण आवी सेखो पाचा b उपर थी a उपर आई सेखो तो आर इतनो जरे डेटा नो रिप्रेजेंटेशन थरत्व होई तो आने के वासे नोन लीनेर डेटा स्ट्रक्चर तो यह एक बे मार्क्स माँ पूछा एलो आथो तो अगर जो तुमारे वायवाद थाता होई इंटर्नल तो यहमाँ पूछा तो question छे के what is homogeneous and what is non-homogeneous data structure तो के homogeneous word नो homo नो मतलब थाए शे के एक सर खा जे होँ तो एक सर खा जारे डेटा एलेमेंट्स होई तो एने के वासे homogeneous data structure पूर एक्जम्पल ए रे तो तम्हें सी लेंग्वेज मां भने ला आशो के ए रे सुक एवाय तो तम्हें इवी डेफिनेशन भने ले शे के collection of similar type of data types एटले के suppose के सी लेंग्वेज नी पासे मां बात करिये तो integer नो ए रे एटले सुव होशे तो के मारी पास एक एवा वेरियेबल नो collection आशे के जे दरेक वेरियेबल integer type नो जाशे तो इस जीते data structure मां पने उचे के जारे data store थतो आशे तो कोई यी एकज type नो data हाशे औने एकज type नो data हूँ के ना वड़े रिप्रेजेंट कर सकू ए रे थी तो homogeneous data structure ने सुव के वाए के जारे same type ना element हाशे एने के वाशे अने एनो एकजेंपल से ए रे अने नोन होमोजीनियस मा शूँ होई तो इना थी उल्टू के वह एकज टेप नो data हो नो होई तो एने के वाशे नोन होमोजीनियस तो एनी इन दर structure आई जाए class आई जाए मतलब बहु बढ़ा एकजेंपल होई चके तेन next one is next and last one is static and dynamic data structure लब के अगर जो देट तमने उप पुछाए के what is data structure and explain different type of data structure तो तमारे आ बद्दू रिप्रेजेंट करवाने जरूड ना थी तमारे marks जोवाना केटला marks मा पुछाएलो एनने according answer लखानो अगर सपोस चार marks मा चे तो आएक तमे आ श्ट्रक्चर लखे दो देन primitive शूँँचे e लखो एना example लखो non primitive शूँँचे e लखो एना त्रन टाइप लखो array list and file देन list मा बे टाइप छे linear and non-linear question complete पर अलगती पुछाई के non homogeneous शूँँचे तो homogeneous ने non homogeneous शूँँचे तो इता मारे लखपानो रहेशे और एज जीते वीजू पुछाई छे के static and dynamic structure शूँँचे तो के static data structure शूँँचे तो के एननी जे length छे अथा तो जे क्यावाई के memory ये रोके छे ये fix अशे during execution of program येटले के एकोख़द program स्टार्ट थाई जाए बच्छी एनी जे memory जे size छे इचेंज नो थती होई तो जे size of data structure से इचेंज नो थती होई तो एनने के वाज से static data structure For example, तमें C language मां कोई integer नो एरे बनाओ, suppose integer a of 5, आनो मतलब के a नाम नो variable छे अत्यारा आपड़ा माटे छे a, एरे, आनी size छे 5 तो आप 5 जातना data store कराई सक्छे Suppose के मारी पासे आवो कोई data छे तो आप बदो data आ एन एन दस्टोर ठाई सक्छे तो आ ज्यांसुदी प्रोग्राम एक्सीक्विशन माँ छे ज्यांसुदी आप 5 नी जे आ एरे ओफ ए आनी size change नो थाई चेंज नो थाई एवा ने के वाज से एवा data structure ने के वाज से डेटिक डेटा स्ट्रक्चर डेफिनेशन माँ पन लखे लिए उचे के the size of data जेनी फीक्स छे अन्ने cannot be changed during execution of program मतलब के एकोख़त प्रोग्राम सरू थे गयो पची तम एनी size change नो करी सको लेटर ओन तमने लागे के वे तमालानी size वर्दगर्ट करवी छे तो एव पोसीबल छे तब एव नो थे के तम एक वख़त size 5 आपी देती तो इपांच अजरे वरीती रॉन करता पिला तम एनी 10 50 20 0 कई पन करी सको छो बट during execution of program change करू पोसीबल ना थी तो एने के वाँचे static data structure अने चीमेड लाली जिनी size change थाई सके एने के वाँचे dynamic data structure के जे increase अथा decrease तमें आराम थी करी सको चेनल लिदेई flexible वनी सके तो आना example माँचे एरे आने आना example माँचे लिंक लिस्ट भबके तमने आज नो लेक्चर इंट्रेस्टिंग लागे हो अशे और बहुँज इजी लेक्चर लागे हो अशे तमने लेक्चर गई मोचे तो लाइक करी दो तो मारा डिपलोमाना विजापन फ्रेंड्स है यह मने शेर करी दो केनल उपर अगर फर्स्ट टाइम चो अथवर आयला चो पन सब्सक्राइब नथी करे लिए तो प्लीज सब्सक्राइब करो तमा जेटलो सब्सक्राइब करता रेश चो एटलो मने मोटिवे सब्सक्राइब करते जोड़ें तैंसो दी आओ जो